Welcome back students. आज हम करने जा रहे हैं adjustment of capital case one की इलस्ट्रेशंस। मैंने आपको ये केस समझा दिया है वैसे लाइव क्लासेस में। सो, इसके रिलेटेड दो एग्जांपल्स और हैं जो मैं आप आज आपको करवाने जा रही हूँ, ठीक है। तो ध्यान से सुनना। कई बच्चों ने क्लास अटेंड नहीं की थी तो वो बच्चे ज़रा थोड़े ध्यान से सुनना कि कैसे करना है, कैसे एडजस्टमेंट करनी है, ठीक है। सो क्वेश्चन है, on thirty first March two thousand ten the balance sheet of W and R who share profits in three ratio two was as follows. हमें दिए यहाँ पे creditors, profit and loss account का बैलेंस, कैपिटल अकाउंट्स दिए हैं डब्ल्यू एंड आर के, कैश दिया है, डेटर्स में से प्रोविज़न माइनस किया है, स्टॉक दिया है, प्लांट एंड मशीनरी, पेटेंट्स दिया है और टोटल किया है। बी एडमिट हो रहा है स्टेट को, बी के एडमिट होने पे B will get four over fifteenth share of profit, उसका शेयर कितना होगा four over fifteen. B had to bring thirty thousand as his capital, to which amount other partners capital partners capitals shall have to be adjusted. मतलब ये केस कौन सा हो गया, वन की नए पार्टनर की कैपिटल के हिसाब से पुराने पार्टनर्स की कैपिटल एडजस्ट होगी। He would pay cash for his share of goodwill which would be based on two and half years purchase of last four years profit. मतलब यहाँ पर एवरेज प्रॉफिट्स कैलकुलेट करोगे, उसके बेसिस पे गुडविल और then नए पार्टनर का शेयर, ठीक है जी। अब एसेट्स देखिए जो रिवैल्यू हो रही हैं। सबसे पहले जो है sundry debtors at book value less five percent provision, so that means twenty thousand पे आप कितनी प्रोविज़न लगाओगे, फाइव परसेंट लगाओगे, ठीक है जी। उसके बाद स्टॉक है वो ट्वेंटी थाउजेंड का हो गया, पहले ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का था, अब ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड का हो गया, सो फाइव थाउजेंड से डिक्रीज हो गया। प्लांट एंड मशीनरी फोर्टी थाउजेंड की हो गई है, प्लांट एंड मशीनरी पहले थर्टी फाइव थाउजेंड की थी, सो प्लांट एंड मशीनरी अब फोर्टी थाउजेंड की हो गई है, सो फाइव थाउजेंड से ये इंक्रीज हो गई है, ठीक है जी। सो, आगे आपको प्रॉफिट दे दिए हैं गुडविल कैलकुलेट करने के लिए और आपने बनाना है revaluation, partners capital and balance sheet. तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सो रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाते हैं हम सबसे पहले। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो हमारा स्टॉक था, स्टॉक हमारा फाइव थाउजेंड से रिड्यूस हो गया, सो यहाँ पर आ गया टू स्टॉक फाइव थाउजेंड। और दूसरी साइड हमारी यहाँ पर प्लांट एंड मशीनरी फाइव थाउजेंड से इंक्रीज हो गई है, so by plant and machinery five thousand. उसके बाद ट्वेंटी थाउजेंड पे अगर हम फाइव परसेंट लगाएं, अपना प्रोविज़न क्रिएट करें फाइव थाउजेंड फाइव परसेंट के साथ, ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर फाइव परसेंट लगाएं सो, हमारी अमाउंट आ रही है वन थाउज़ेंड वन थाउज़ेंड हमारी अमाउंट आ रही है, यहाँ पर प्रोविज़न सेवन हंड्रेड है सो that mean three hundred से क्या हो गई है? इंक्रीज हो गई है। सो, यहाँ पर to provision for bad debts कितनी आ गई हमारी? थ्री हंड्रेड डिफरेंस डालना है। हज़ार बन रही है, लिखी यहाँ पर सेवन हंड्रेड है सो थ्री हंड्रेड से इंक्रीज सो ये साइड ये साइड अब हमारी बड़ी हो गई, ये हो गई हमारी fifty three hundred so five thousand minus किया तो थ्री हंड्रेड का हमारा आ गया यहाँ पर लॉस बाय लॉस ट्रांसफर्ड किसे किसे? डब्ल्यू एंड आर को किस रेशियो में? Old profit sharing ratio that is three ratio two so R को मिलेगा वन एटी और सॉरी डब्ल्यू को मिलेगा वन एटी और आर को मिलेगा वन ट्वेंटी कैसे आया ये? थ्री हंड्रेड का three by five and three hundred का टू बाय फाइव सो ये हो गया टोटल फिफ्टी थ्री हंड्रेड रिवैल्यूएशन का लॉस है तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में टू रिवैल्यूएशन लॉस लिख देते हैं हम इस साइड में वन एटी एंड वन ट्वेंटी यहाँ पर आ जाएगा by balance brought down by balance brought down W and R की कैपिटल्स कितनी है? Forty thousand and thirty thousand so forty thousand and thirty thousand नया पार्टनर कितनी कैपिटल लेके आ रहा है? Thirty thousand so by cash cash में ही लिखना है आपने। बाय कैश कितना? थर्टी थाउज़ेंड ठीक है जी। यहाँ पर यहाँ पर हमें एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया है। ये भी हम इस साइड में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे by profit and loss account old ratio में। प्रॉफिट एंड लॉस है फिफ्टीन थाउज़ेंड फिफ्टीन थाउज़ेंड को हमने थ्री रेशियो टू में डिस्ट्रीब्यूट किया तो आ गया हमारा nine thousand and six thousand. याद है ना, अगर इस साइड पी एन एल है तो इस साइड में डिस्ट्रीब्यूट होगा, अगर इस साइड में पी एन एल तो इस साइड में डिस्ट्रीब्यूट होगा। ठीक है जी, उसके बाद गुडविल कैलकुलेट कर लेते हैं हम, वर्किंग नोट्स बनाते हैं। तीन साल के प्रॉफिट दिए हैं हमारे, एवरेज प्रॉफिट्स कितने आ गए फिर twenty thousand plus fourteen thousand plus seventeen thousand divide by three, तीन साल के प्रॉफिट्स हैं। फोर्थ ईयर का प्रॉफिट हमें दिया है ऊपर यहाँ पर फिफ्टीन थाउजेंड इस साल का। हमेशा याद रखना, अगर पी एन एल आपने गुडविल की वैल्यू कैलकुलेट करनी है और आपको कहा गया है कि पिछले सालों के प्रॉफिट्स के हिसाब से अगर यहाँ पर देखिए प्रॉफिट ऑफ the firm, उसने गुडविल की वैल्यू वैल्यू कैलकुलेट करने पर क्या कहा था, average profits of past four years. यहाँ पर हमें तीन साल के दिए हैं, फोर्थ ईयर यहाँ पर है, ठीक है, इस साल के प्रॉफिट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं fifteen thousand divide by four. So हमारा एवरेज प्रॉफिट आ गया रुपये सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और गुडविल कितनी आ गई, average profits into number of years purchase, so आ गया sixteen thousand five hundred multiply two and half. So हमारी यहाँ पर अमाउंट आ गई forty one thousand two hundred fifty. So नया पार्टनर जो आ रहा है B, B's share of goodwill कितना आएगा आपका, Forty one thousand two fifty अगर फर्म की है तो नया partner four over fifteen share के लिए आ रहा है, four over fifteen. So that means उसका शेयर ऑफ गुडविल कितना है, इलेवन थाउजेंड। ठीक है जी, इलेवन थाउजेंड है। सो that means ये इलेवन थाउजेंड अब सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स को सेक्रीफाइसिंग रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। ठीक है जी। सो हमारी सेक्रीफाइसिंग रेशियो कितनी है, थ्री, वही old ratio is your sacrificing ratio. So eleven thousand को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं यहाँ पे by premium for goodwill. Eleven thousand को थ्री रेशियो टू में किया, सो यहाँ पर आ गया आपका sixty six hundred and that here forty four hundred. ठीक है जी। अब हमने क्या करना है, adjustment of capital first case के अकॉर्डिंगली एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, इसमें सबसे पहला स्टेप क्या होता है, स्टेप वन, कि जितना नया पार्टनर कैपिटल लेके आ रहा है, न्यू पार्टनर की कैपिटल मल्टीप्लाई नए पार्टनर के शेयर के साथ रिवर्स, रिवर्स के साथ multiply. So thirty thousand multiply by fifteen over four, उस वो कितने शेयर के लिए आ रहा है, फोर ओवर फिफ्टीन के लिए, तो उसका रिवर्स कितना हो गया, फिफ्टीन ओवर फोर। तो हमने मल्टीप्लाई जब किया सो that mean यहाँ पर हमारी टोटल कैपिटल आ रही है। ठीक है, ये हमारी क्या आ रही है यहाँ पे, टोटल कैपिटल ऑफ फर्म। तो हमने जब इसे मल्टीप्लाई किया तो हमारा यहाँ पर आंसर आ रहा है one lakh twelve thousand five hundred. ठीक है जी। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि जितने भी पार्टनर्स हैं डब्ल्यू आर एंड नया पार्टनर कौन है, बी, इन सब में ये जो one lakh twelve thousand five hundred की अमाउंट है इसे हम न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। अब हमें क्वेश्चन में क्या है कि हमें new profit sharing ratio given नहीं है, सो that's why हम सबसे पहले क्या कैलकुलेट करेंगे, new profit sharing ratio calculate करेंगे, न्यू रेशियो। इस क्वेश्चन में हमें ओल्ड शेयर गिवन है और नए पार्टनर का शेयर गिवन है, सो क्लियर है कि लेट टोटल शेयर करके हम नई रेशियो फाइंड करेंगे। Let total share is equal to one, remaining share कितना आ गया अब, remaining share of old partners, नया पार्टनर फोर ओवर फिफ्टीन के लिए आ रहा है, so one minus four over fifteen, so that means यहाँ पर आ गया fifteen, fifteen minus four that is eleven over fifteen. Clear. So W's new share और आर्स न्यू शेयर कितना होएगा। इनकी ओल्ड रेशियो है three ratio two, so three by five and two by five old ratio के साथ मल्टीप्लाई करना होता है ये रिमेनिंग शेयर। सो ये आ गया thirty three over seventy five, ये आ गया twenty two over seventy five. और जो बी का शेयर है, B share is equal to B का शेयर है फोर ओवर फिफ्टीन। सो इसे हम, अ, इसका डिनोमिनेटर सेम करने के लिए हम किसके साथ इसे मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव के साथ, twenty over seventy five. So हमारी न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितनी आ गई, thirty three ratio twenty two ratio twenty. So इस रेशियो में अब हम क्या करेंगे, ये जो टोटल हमारी कैपिटल आई थी इसे हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। दो, so that mean thirty three over seventy five, twenty two over seventy five and twenty over seventy five. ठीक है, जब हमने कैलकुलेशन की इसकी कटिंग वगैरह की तो इसका आ गया forty nine thousand five hundred, thirty three thousand and thirty thousand. सिर्फ ये दो स्टेप्स करने हैं, ठीक है। ये स्टेप्स किए, सो that में ये जो हमारी अब यहाँ पर कैपिटल निकली है डब्ल्यू आर बी की, इसे हम लिखेंगे यहाँ। ये हमारे बैलेंस कैरी डाउन सॉल्व हुए हैं यहाँ पे, तो यहाँ पर लिखेंगे to balance carry down. W का कितना forty nine thousand five hundred, R का थर्टी थ्री थाउजेंड एंड बी का थर्टी थाउजेंड। ये देखिए यहाँ पर इसकी कैपिटल थर्टी थाउजेंड आ रही है और उसकी थी भी कितनी, थर्टी थाउजेंड। जब आपने देख लेना है सॉल्व करके, अगर ये, ये जो दोनों जो इक्वल आ गई that means ये आपका कहीं ना कहीं क्वेश्चन जो है वो सही है, बट हर केस में ऐसा नहीं होता, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। सो, यहाँ पर हो गया डन, ये हमारी कैपिटल की एडजस्टमेंट थी, ठीक है। क्या किया मैंने, पहले नए पार्टनर की कैपिटल उसके ही शेयर के रिवर्स के साथ मल्टीप्लाई करके मैंने टोटल कैपिटल निकाली, then वही टोटल कैपिटल को new profit sharing ratio calculate करके डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। जो ये डिस्ट्रीब्यूट करके आई उसे मैंने लिख दिया यहाँ पे टू बैलेंस कैरी डाउन, ठीक है जी। अब जो इस क्वेश्चन में जो लास्ट चीज़ रह गई है वो क्या, अब पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में हमने सभी चीज़ें, अ, डाल ली हैं, क्रेडिट साइड में भी और डेबिट साइड में, कुछ भी अभी लेफ्ट नहीं है। सो, हम अब क्या करेंगे, क्रेडिट साइड के टोटल करेंगे और डेबिट साइड के टोटल करेंगे। अब इस साइड में क्रेडिट साइड का टोटल आ रहा है fifty five thousand six hundred और जो कि इसके टोटल से कम है।
तो क्वेश्चन में क्या गिवन है, as is capital which shall have to be adjusted. यहाँ पर ना कुछ भी गिवन नहीं है कि आपने जो एक्सेस अमाउंट है वो किसमें एडजस्ट करनी है। सो, मान के चलना है कि आपने कैश में ही करनी है, या आप कैश में कर सकते हो या बैंक या करंट। पर अगर क्वेश्चन में स्पेसिफाई है कि करंट में करना है तो करंट में ही करोगे, अगर कुछ स्पेसिफाई नहीं है तो आप कैश या बैंक में कर सकते हो। यहाँ पर हमें सिर्फ कैश का बैलेंस दिया है, सो हम सिर्फ कैश में ही इसे बैलेंस करेंगे, ठीक है। तो क्रेडिट साइड में से जब डेबिट साइड माइनस की तो यहाँ पर मेरी बैलेंसिंग फिगर आई 5920। इसका टोटल किया, ये है 40,400, इसमें से भी ये माइनस किया तो मेरा, अ, 33,000 प्लस 120 प्लस करके मैंने माइनस किया, सो इसका बैलेंस आया 7280। ये तो ऑलरेडी बैलेंस है, 30,000 इस साइड है, 30,000 इस साइड है, तो ये ऑलरेडी बैलेंस होगा, ठीक है जी। सिर्फ ए और बी का निकालना पड़ेगा। अब बैलेंस शीट में आ जाओ, यहाँ पर सबसे पहले हमारे आ जाएंगे कैपिटल अकाउंट्स, किसका किसका, डब्ल्यू आर एंड बी का। डब्ल्यू की अमाउंट है 49,500, 33,000 एंड 30,000, ये वाली अमाउंट्स जो हैं वो हमारी आ गई नीचे, ठीक है जी। सो इनका टोटल कर दिया, ये आ गया हमारा 1,12,500। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स में कुछ चेंज नहीं आया, सो हमारे क्रेडिटर्स ऐसे के ऐसे ही आ गए यहाँ पर 20,000 के। लाइबिलिटी साइड में अब और कुछ नहीं बचा, सो अब हम आते हैं एसेट साइड पे। एसेट में सबसे पहले है कैश, कैश की हम एडजस्टमेंट करते हैं बाद में। उसके बाद है डेटर्स, सन्ड्री डेटर्स। डेटर्स हमारे थे 20,000 के, अब हमारी प्रोविज़न कैलकुलेट करके कितनी हो गई थी यहाँ पे 1,000, सो माइनस प्रोविज़न 1,000, यहाँ पर आ गया 19,000, ठीक है जी। उसके बाद हमारा स्टॉक, स्टॉक 5,000 से रिड्यूस हो गया था, स्टॉक पहले था 25,000 का, 5,000 से रिड्यूस हो गया, सो हमारा अब स्टॉक कितना बचा 20,000 का। उसके बाद plant and machinery 35,000 की थी, अब वो 40,000 की हो गई है, so plant and machinery 40,000। उसके बाद पेटेंट्स में कुछ चेंज नहीं आया, सो पेटेंट्स हमारे ऐसे ही रहेंगे, कितने 20,700। अब आ गया कैश की बारी। कैश हमारे पास कितना पड़ा है 5,000 का, इसमें प्लस क्या होगा, नए पार्टनर की कैपिटल, नए पार्टनर की गुडविल कितनी थी 11,000, ठीक है जी, माइनस। अब देखिए कैश बैलेंसेस हमारे इस साइड में आए हैं, तो अगर कैश बैलेंसेस आपके पार्टनर्स कैपिटल के डेबिट साइड में आते हैं तो that means हम उन्हें क्या करते हैं माइनस।
five nine two zero को भी माइनस करना है और सेवन टू एट ज़ीरो को भी माइनस करना है। अगर आपका बैलेंसिंग फिगर इस साइड में आता है, मान लीजिए अगर ये साइड बड़ी होती है और ये छोटी होती है और आप बाय कैश लिखते बैलेंसिंग फिगर, तो अगर इस साइड में आता तो ये साइड यहाँ पर प्लस होती, ये साइड माइनस, ये साइड प्लस, बैलेंसिंग फिगर्स, ठीक है। तो कैश का यहाँ पर टोटल आ गया आपका thirty two thousand eight hundred. So अभी ये आपकी बैलेंस शीट जो है वो हो गई balance, that is one lakh thirty two thousand five hundred and one lakh thirty two thousand five hundred, ठीक है जी। सो बहुत ही इजी है ये आ, केस, आ, बस आपको स्टेप्स थोड़े से याद करने पड़ेंगे। अगर तो आपको क्वेश्चन में new profit sharing ratio given होगी तो आपके लिए तो बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाएगा कैलकुलेट करना। वैसे कई बार एग्जाम में होता है ऐसे ही है कि न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दे देते हैं ताकि आपका जो क्वेश्चन है वो जल्दी से सॉल्व हो जाए, बट इन केस अगर नहीं देते तो आपको ये कैलकुलेट करनी ही पड़ेगी, ठीक है जी। तो ये था आपका case number one adjustment of capital का। ये एक इलस्ट्रेशन है, एक इलस्ट्रेशन में आपको और एक समझाऊंगी अभी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.